बीते दिन भारत और पाकिस्तान के बीच महा मुकाबला खेला गया यह मुकाबला जरूर बारिस की भेट चड़ गया मगर इस मैच के दोरान घटी ये घटना इस वक्त सोसल मीडिया पर काफी तेजी से वाइरल हो रही है यह वीडियो भारत के पूर्व क्रिकेटर और एशिया कप में इस वक्त कमेंटरी कर रहे है गौतम गंभीर की है सबसे पहले आप यह वीडियो देखिए फिर हम आपको गंभीर की जबानी इस वीडियो के पीछे की पूरी सच्चाई बताएंगे इस वीडियो में आपने देखा कि दर्सको द्वारा कोली कोली चिलनाने पर गंभीर उनको मिडिल फिंगर दिखाते हुए नजर आ रहे हाला कि इस वीडियो में बिलकुल भी सचाई नहीं है ये वीडियो एडिटेड है और कोली और गंभीर की राइवलरी का यहां पर फैदा उठाया गया जिस वज़ा से सभी क्रिकेट प्रसंसको ने इस वाहियात वीडियो पर विश्वास कर लिया और गंभीर के उपर अनाप सनाप कमेंट करना सुरू कर दिया जब इस मामले ने तुल पकड़ा तो गंभीर ने मीडिया रिपोर्टर्स को इस वीडियो की पूरी सच्चाई बया की गंभीर के अनुसार वीडियो में लगाई गई कोली कोली की आडियो फेक है गंबीर ने कहा जो भी सोसल मीडिया पर दिखाया जाता है उसमें बिल्कुल भी सचाई नहीं होती है इस वीडियो में लगाया गया आडियो फेक है वहाँ पर कोली कोली के नारे नहीं लग रहे बलकी पाकिस्तानी प्रसंसको द्वारा हिंदुस्तान मुर्दाबाद के नारे लग रहे और कुछ आपत्ती जनक पोश्टर भी थे जिस कारण मेरा उहाँ पर ऐसा रियक्सन आया तो इस वीडियो के सचाई गंभीर ने क्लियर कर दिये और सोसल मीडिया के जरिए ऐसी चीजे काफी आम हो गई है जहाँ पर किसी भी बड़े वैक्तित को एडिटेट वीडियो चलाकर उसे बदनाम कर दिया जाता है और गंभीर के साथ भी ऐसा हुआ उनके कोली के साथ इस आईपियल में हुई कहा सुनी का फायदा उठाया गया जिसका रहा यह एडिटेट वीडियो सोसल मीडिया पर पढ़ते ही तुनामी की तरह वाइरल हुगा तो आज के अपने इस रिपोर्ट में बस इतना ही आप सभी अपना ध्यान रखें सुरप्षित रहें सौस्त रहें ना भूलें